हम लोग सिखेंगे कि कल के एक्सपरी के जैकपोटर को कैसे ऐडेंटिफाइ करना है और उसके पीछे का कम्पलीट लॉजिक क्या है तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं बैंक निप्टी का अनलिसिस प्रॉब्लेम आता है मतलब उनको डर लगता है कि कहां पर मार्केट में इंटर करें और कहां पर एक्जिट करें तो यह डर को अगर आपको मिटाना यह तो प्राइज अक्षन के और ओपन इंटरेस्स के डेटा के लॉजिक को आपको समझना पड़ेगा इससे आपको पता चलेगा कि प्राइज में मुमेंटम कैसे होता है और फिर हम लोगों को कहां पर इंट्री और एक्जिट करना है तो सबसे पहले आभी हम लोग सीख लेते हैं कि आज के दिन मार्केट का जो मुमेंटम हुआ उसको कल के दिन हम लोगों ने कैसे प्रिडिक किया हुआ था कल का जो वीडियो था मैंने उसमें आपको इन डिटेल बताया हुआ था कि उपर की साइड में हमारे लिए जो इंपोर्टन रजिस्टन्स लेवल निकल के आ रहा है वो 43,600 के करीब का निकल के आ रहा है मार्केट उसी लेवल तक गया और वहां से एक बड़ा डाउनफॉल हम लोगों को देखने को मिला है अभी हम लोग डेली चार्ट का जब एनालिसिस करते तो डेली चार्ट में हम लोग पता करते हैं कि मार्केट में सेंटिमेंट क्या चल रहा ह इसका मतलब जो market में buyer और seller है वो अभी क्या सोच रहे है जब आपको पता चलेगा कि market में कब buyer और seller enter हो सकते तो आपको next trade plan करने में आसानी हो जाएगी अभी यहाँ पर फिलहाल आपको दिख रहा है कि market में जो upset का momentum चल रहा था इसका एक range bound का zone अभी यहाँ पर चल रहा है और इस range bound के zone में हम लोगों को यहाँ पर Friday के दिन seller active होते हुए दिखाई दे आज के दिन भी यहाँ पर seller active हो चुक है और दो दिन buyer ने try किया लेकिन वो market को उपर नहीं लेके जा सके market में आप trend का बड़ा face cup start हो सकता है जब market 43,600 के उपर निकलता है तब market में एक बड़ा momentum start हो सकता है अब यह आज के दिन जो लोगोंने sale के position बनाया हुए है यह लोग कब trap हो जाएंगे यह आपको पहले समझना पड़ेगा जब आपको यह समझ में आ जाएगा तब आप इसको short covering का rally का momentum पकड़ सकते हो कल के दिन opening में market जो है वो real body के 50% के उपर अगर open हो जाता है तो जिनोंने भी short के आज के दिन बनाये रहेंगे वो सब लोग trap हो जाएंगे और short covering का एक बड़ा move हम लोगों को देखने को मिलेगा market में downside का और pressure आपको कब दिखाई दे सकता है यहाँ पर market ने एक range बनाया हुआ है इस range में पिछले 4 दिनों से क्या हो रहा है वही पर वही market गुमते जा रहा है यहाँ पर जितने भी लोगों ने sale के position बनाये रहेंगे वो अभी immediate profit book करने के mood में नहीं रहेंगे क्योंकि कल के दिन उनको time decay का बड़ा benefit मिलने वाला है तो वो लोग क्या करेंगे जैसे ही market इस लोग को downside की तरफ downside की तरफ market break करेगा वो लोग और यहाँ पर sale के position अड़ कर देंगे और उनकी वज़े से क्या हो जाएगा market में एक fall हम लोगों को देखने को मिलेगा जो market को 42,600 के करीब लेके जा सकता है अभी यह psychology आपको समझना पड़ेगा कि यहाँ पर कब market में seller enter हो जाएगे seller के already market में position बने हुए है यह हम लोगों को clear cut दिखाई दे रहा है price action में प्लस अगर आप open interest का data cross verify करोगे तो उसमें भी confirm हो जाता है अभी यह जो seller है यह seller immediate exit क्यों नहीं करेंगे क्योंकि already उन्होंने जो sale किया हुआ है वहाँ से market नीचे चल रहा है प्लस उनको time decay का benefit मिल चुका है मतलब वैसे भी seller लोग जो है वह अभी फिलाल profit में चल रहा है अभी और position वो कब add करेंगे जब दुबारा एक multiple वाला support वाला level break हो जाएगा तब वो लोग position को add करेंगे वो लोग अपने profit को book करना कहाँ पर प्रेफर करेंगे जब उनका time decay complete हो जाएगा premium 10 रुपया 20 रुपया की range में आ जाएगा तो वो लोग यहाँ पर profit book करना प्रेफर करेंगे और जब वो लोग profit book करना प्रेफर करेंगे तब हमें jackpot का trade यहाँ पर मिल सकता है तो यहाँ पर market open हो जाने के बाद एक upside का momentum market में दिखाया यह चोटे से momentum को भी हम लोगों ने catch किया उपर की side में market ने resistance लिया जैसे मैंने आपको daily के chart के कल के वीडियो में बताया हुआ था कि daily के chart के उपर यह एक important resistance level निकल के आ रहा है उसी level को market respect करके एक अच्छा कासा downside का momentum दिखाया फिर इस retracement के mode में बायर ने ताकत आदमा इसकी कोशिश की लेकिन यहाँ पर क्या हो गया दूबारा seller active हो गए और फिर उसको market को लेके आ गए नीचे आभी नीचे वाले rate पर आगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको long week वाले candle यहाँ पर दिखाई दे रहे है मतलब यहाँ पर कुछ ज़्यादा buying हम लोगों को नहीं दिखाई दे रहा है तो कल हमारे ले important level कौन से रहेंगे उपर की साइड में देखेगे तो यही एक important resistance level हम लोगों को दिखाई दे रहा है और नीचे की साइड में हम लोगों को एक important support create होता हुआ दिखाई दे रहा है यह जो important support वाला level है यह support वाले level को जड़ा cautiously wait करना पड़ेगा क्योंकि इस level को market ने already 3 बार test किया हुआ है यह 3 बार test करने की वाज़ा से यहाँ पर यह support वाला level weak हो चुका है कल के दिन market अगर flat open होके इस level को मतलब 42,904 के level को downside की तरह break करता है तो उस case में हम लोग 42,900 का जो put है उसको buy कर सकते है इसको buy करने के बाद हमारा stop loss कहाँ पर रहेगा यहाँ पर जो swing high बन जाएगा वो as a stop loss की तरह हम लोग use कर सकते है यहाँ पर एक बात के उपर आपको focus करना पड़ेगा कि यह जो point यहाँ पर निकल के आ रहा है यह हमारे लिए important support की तरह काम करेगा मतलब market इस तरिके का कोई price action pattern यहाँ पर develop करता है इस support को break करने के बाद तो वो एकदम high probability वाला trade रहेगा जो market को आराम से 500 से 200 point तक नीचे की तरफ लेके जा सकता है और नीचे की side में 52,700 का जो level है यह 52,700 का level हमारे लिए target level निकल के आ रहा है तो इस trade को हम लोग कल के दिन आसानी से trade कर सकते है market में अगर बड़ा gap down हो जाता है तो बड़े gap down में हम लोग कोई भी trade नहीं करेंगे price action बनने देंगे और फिर उसके बाद हम लोग देखेंगे मैं अपने इस free वाले channel में आपको update कर दूँँगा जिसका link में ने वीडियो के नीचे डाला हुआ है आप इस channel को join कर सकते हो अभी market अगर gap up के साथ open हो जाता है तो gap up के साथ कहां पर open होता है यह हमारे लिए important रहेगा market में 43,000 का level हमारे लिए crucial level बन चुका है market EC level के करीब पिछले एक गंटे से हवर कर रहा था आभी market इस level के करीब कैसा price action बनाता है और open interest का data बनाता है इसके उपर आने वाला momentum डिपेंड रहेगा फिलाल के लिए buying के लिए मुझे कोई यहां पर बड़िया opportunity नहीं दिखाए दे रहा है तो immediate buying के बारे में नहीं सोचेंगे कल live market में अगर कोई अच्छा pattern यहां पर develop हो जाता है और फिर इस trend line को अगर market 43,000 के उपर निकलता है तो हम लोग यहां पर फिर buying के बारे में सोच सकते हैं अभी देख लेते हैं कि nifty में किस तरीके का scenario यहां पर develop हो रहा है अगर यह वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो इसको like कीजिए आपने YouTube channel को subscribe करके bell icon का button दबा दीजिए जैसा कि मैंने पुराने वाले मेरे वीडियो के explanation में आपको बताया हुआ था कि market जो है वो market overall downtrain में यहां पर चल रहा है यहां पर market का यह जो retracement का phase था यह retracement के phase में market ने दो दिन में एक inside candle का structure बनाया हुआ था और आज के दिन उसके नीचे market close हो चुका है अब इन नीचे की side में important support हम लोगों को जो मिल रहा है वो price action के हिसाब से और open interest के हिसाब से 18,000 का level मिल रहा है अगर आप देखोगे तो 18,000 के level के करीब market में एक अच्छा कासा activity हो चुका है तो कल के दिन अगर market flat opening के बाद इसको downside की तरह break करता है तो एक बड़ा momentum हम लोगों को नीचे की side में देखने को मिल सकता है तो कल हमर ले important level हम लोग किस तरीके से plot करेंगे सबसे पहले हम लोग price action के हिसाब से देखेंगे कि कौन सा level हमर ले important level निकल के आ रहा है तो यहाँ पर आज के दिन के close के करीब का मैंने एक level आपके लिए draw करके रखा हुआ है और फिर नीचे की side में यहाँ पर एक level draw करके रखा हुआ है यह हमर ले important support zone का काम करेगा अब इसके पिछे का psychology समझने की कोशिश कीजिए Friday के दिन जब market में seller active हो चुके थे तो इस level को market ने respect किया दो दिन buyer ने उपर लेके जाने की कोशिश की लेकिन इस high को market नहीं निकाल पाया आज के दिन दुबारा seller active हो चुके है लेकिन ये वाला जो support zone जहां से उपर market में आच्छा का सा buying हुआ था आभी तक इस level को market ने hold किया हुआ है तो कल के दिन अगर morning hours में यहाँ पे market sustain हो जाता है और फिर afternoon में इसको downside की तरह break करता है 17,990 के level को तो एक बड़ा fall हम लोगों को देखने को मिलेगा क्यों देखने को मिलेगा क्योंकि यहाँ पर seller जो active हो चुके है यह seller लोगों को already profit बन रहा है तो वो time decay में जब रहेगा वो time decay में अपने position में से exit नहीं करेंगे वो wait and watch की mode पे रहना prefer करेंगे और जैसे ही market यहाँ पर इस level को नीचे आ जाएगा तो पिछले दो दिनों में जो लोगों ने buy किया रहेगा वो लोग यहाँ पर trap हो जाएगे और वो अपने position को immediately निकालना start कर देंगे तो उस case में हम लोग क्या कर सकते है आटरा हजार का जो put है वो आटरा हजार के put को यहाँ पर buy कर सकते है आटरा हजार के put को यहाँ पर buy करने के बाद उसका stop loss यहाँ पर जो भी कुछ swing high बना रहेगा वो लगाएंगे और market में यहाँ पर 100 से लेके 1500 point का भी बड़ा momentum हम लोगों को देखने को मिल सकता है जिसके लिए कल के दिन हमें nifty में तयार रहना पड़ेगा इसके पीछे का reason है in between market में हम लोगों को कोई भी consistent prominent support नहीं दिखाई दे रहा है अभी intraday चार्ट में देखते हैं कि कहां पर हम लोगों को best trading opportunity intraday में मिल सकता है अभी आपके सामने में ने intraday का चार्ट लगाया हुआ है intraday के चार्ट में आपको clear cut दिखाई दे रहा है कि initially जो है वो market ने downside का momentum दिखाया और VC downside के momentum को market continue कर रहा है अगर आप यहाँ पर देखोगे तो buyer आपनी ताकत करने की कोशिश कर रहे है लेकिन वो previous high को भी निकाल नहीं पार रहे है जब तक market previous high को नहीं निकालता तब तक हम लोग buying के बारे में नहीं सोचेंगे अभी यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ से एक बड़ा momentum स्टार्ट हुआ था यह लोग अभी भी position को यहाँ पर hold करने की कोशिश कर सकते है 18,000 का जो level है वो बहुत ही important psychological figure है प्लस open interest की data के इसाब से यहाँ पर put की side में भी आच्छा खासा open interest बन चुका है प्लस price action के इसाब से भी यहाँ पर एक important support level बन चुका है तो यतने सारे point हम लोगों को इस level के करीब मिल रहे है तो हम लोग इसी level को watch करना थोड़ा prefer करेंगे और जैसे ही market नीचे आ जाएगा फिर हम लोग यहाँ पर trade करने की कोशिश करेंगे बहुत सारे लोगों को problem यह आता है कि उनको समझ में नहीं आता जब one-sided momentum रहता है तो one-sided momentum में profit कहाँ पर book करना चाहिए profit booking के बारे में बहुत सारे लोगों को दिक्कत आती है इसके पिछे का reason है आप market psychology को नहीं समझते अगर आपको profit book करना है तो सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा कि current market price कहाँ पे चल रहा है current market price previous day के high के उपर चल रहा है क्या या फिर current market price जो है वो previous day के low के नीचे चल रहा है क्या या फिर जो current market price है वो current market price inside the previous day range चल रहा है क्या ये अगर ये तीनों point आपको समझ में आ गए तो आप आसानी से profit book कर सकते हो ये सबी advance concept जो है वो मेरे free वाले course में मैं आपको सिखाने वाला हूँ इस free वाले course को कैसे join करना इसके सब details मैंने telegram channel के उपर दिये हुए है और telegram channel का link वीडियो के नीचे description box में मैंने डाला हुआ है अभी for example मैं आपको बता देता हूँ जो लोगों ने मैंने कल के वीडियो में आपको यहां पर explain किया हुआ था कि यह जो trend line है जैसे ही market trend line को break करेगा और 18,200 के नीचे आ जाएगा market में एक बड़ा downfall हम लोगों को देखने को मिल सकता है जो लोग मेरे regular वीडियो देखते हैं उनको पता रहेगा कि यह explanation मैंने आपको कल के वीडियो में दिया हुआ था इसका psychology भी भी price action के हिसाब से explain किया हुआ था अभी बहुत सारे लोगों ने यहां पर sale के position बनाए रहेंगे लेकिन वो quick profit book करके निकल जाते हैं exactly उनको समझ में नहीं आता तो जैसे ही आप वो free वाला course करोगे आपके doubt clear हो जाएंगे अभी देख लेते हैं कि यहां पर jackpot trade को कैसे identify करना है और jackpot trade के पीछे का complete logic क्या है jackpot trade के पीछे का complete logic अगर आपको समझना है तो step by step procedure को आपको follow करना पड़ेगा पहले हम लोग देड़ बज़े तक का wait करेंगे देड़ बज़े के बाद देखेंगे कि market में कौन से level के उपर highest open interest यहां पर develop हो चुका है मानलो के 18,000 के price के उपर highest open interest develop हो चुका है और देड़ बज़े के बाद market इस level को downside को break करता है break करने के बाद market यहां पर sustain हो जाता है तो उसकी वाज़ा से क्या हो जाएगा उपर वाले rate पर जो भी लोगोंने buy के position बनाए रहेंगे वो सब लोग यहां पर trap हो जाएंगे अगर buy वाले यहां पर trap हो जाता है तो उनको अपने position को square up करने के लिए सिर्फ और सिर्फ साड़े 3 बज़े तक का समय बचा रहता है तो अपने buy के position को square up करने के लिए वो लोग sale का order punch करेंगे इसमें से कुछ professional trader ऐसे रहेंगे जो अपने loss को recover करने के लिए double quantity के साथ sale का order punch करेंगे और कुछ हमारे जैसे लोग रहेंगे जो price action का benefit लेने के लिए यहां पर sale का order punch करेंगे इसके वज़े से क्या हो जाएगा market में sale का एक बड़ा order flow develop हो जाएगा अगर कम समय में जादा order flow market में आ जाता है और counterparty उतना बड़ा नहीं रहता तो यहां पर एक quick momentum हम लोगों को देखने को मिल जाता है तो यहां पर यह quick momentum catch करने के लिए हम लोग कोन से option में trade करेंगे तो हम लोग out of the money option में trade करना prefer करेंगे जिसका premium 15 से लेके 20 रुपे के बीच में रहेगा और जिसका stop loss मात्रब 5 रुपे का हम लोग लागा देंगे जैसे ही कल के दिन कोई ऐसा opportunity develop हो जाता है मैं अपने इस free वाले channel में update कर दूंगा जिसका link video के नीचे मैंने डाला हुआ है तो मिलते हैं next educational video में thank you very much